Hello students, I am your educator. आज के वीडियो में हम एक्सरसाइज 8.5 को डिस्कस करेंगे। और first question is find the sum of each of the following. ये जो क्वेश्चंस दे रखे हैं स्टूडेंट्स, ये हमें डेसिमल में दे रखे हैं। हमें इन डेसिमल्स को ऐड करके दिखाना है स्टूडेंट्स, इनका सम करना है, यानी सबको ऐड करके दिखाना है। ओके स्टूडेंट्स, सो ए से लेके एफ तक आपको ऐड करना है। इनको ऐड करते हुए स्टूडेंट्स आपको बस एक बात का ध्यान रखना है, नंबर को ऐसे लिखना है कि हमारा डेसिमल के नीचे डेसिमल आए, यानी फर्स्ट नंबर के डेसिमल के नीचे सेकंड नंबर का डेसिमल और उन दोनों के नीचे हमारा ये, ये इसी डेसिमल के नीचे हमारा थर्ड वाला डेसिमल आएगा। तो देखिए स्टूडेंट्स कैसे करेंगे। सो ए पार्ट को देखते हैं स्टूडेंट्स, हमें किसका सम करना है, zero point zero zero seven plus eight point five plus thirty point zero five. तो कैसे करेंगे स्टूडेंट्स, हमारा फर्स्ट नंबर क्या है, zero point zero zero seven. Okay students, next number क्या हमारा, eight point five. Eight point five कैसे लिखेंगे, डेसिमल के नीचे डेसिमल, डेसिमल के लेफ्ट साइड में क्या है हमारा एट और राइट साइड में क्या है हमारा फाइव। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमारा नंबर है थर्टी पॉइंट ज़ीरो एट। यहाँ पे भी थर्ड के लिए भी डेसिमल के नीचे डेसिमल, डेसिमल के राइट लेफ्ट साइड में क्या है हमारा स्टूडेंट्स, पहले वंस प्लेस पे जीरो, टेंस प्लेस पे थ्री, सो ज़ीरो थ्री और राइट साइड में क्या है स्टूडेंट्स हमारा ज़ीरो एट, सो ज़ीरो एट। अब हमें क्या करना है स्टूडेंट्स, इन नंबर्स को ऐड करना है। तो देखिए स्टूडेंट्स, पहले हम क्या करेंगे, ज़ीरो है यहाँ पे, यहाँ पे टू प्लेसेस है, यहाँ पे वन प्लेस है, यहाँ पे भी वन प्लेस है, तो हम ज़ीरो लगा सकते हैं। आगे ज़ीरो लगाने से कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है स्टूडेंट्स। ऐसे हम डेसिमल के बाद नंबर के पीछे ज़ीरो लगा सकते हैं, सो यहाँ पे भी हम ज़ीरो लगाएंगे। अब आप देखते हैं स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन कितना ज़्यादा इजी हो गया है इसको ऐड करना। अब इसको ऐड करते हैं students, seven plus zero plus zero seven, zero plus zero plus eight eight, zero plus five plus five zero five, फिर हमारा decimal zero plus eight eight और यहाँ पे हमारा three, so thirty eight point five eight seven is our answer. अब इसके डी पार्ट को देखते हैं स्टूडेंट्स, हमें क्या करना है, twenty five point six five plus nine point zero zero five plus three point seven. तो देखिए स्टूडेंट्स, इन, इनको कैसे लिखेंगे। फर्स्ट नंबर है हमारा twenty five point six five, next number हमारा क्या है, nine point nine point zero zero five, next number हमारा है थ्री पॉइंट सेवन, सो यहाँ पे हमारा नंबर है थ्री पॉइंट सेवन। तो अब हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, प्लेसेस को इक्वल करेंगे। यहाँ पे वंस और टेंस प्लेस है, यहाँ पे भी टेंस प्लेस के नीचे हम ज़ीरो लगा सकते हैं। यहाँ पे टेंस, हंड्रेड्स और थाउजेंड्स प्लेस नहीं है, तो यहाँ पे भी ज़ीरो लगा सकते हैं, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी। अब हमें क्या करना है स्टूडेंट्स, इसको ऐड करना है। So zero plus five plus zero five, five plus zero five, six plus seven thirteen, decimal के नीचे डेसिमल, थर्टीन और यहाँ पे क्या लगेगी स्टूडेंट्स, कैरी वन लगेगी हमारी। अब देखते हैं इनको ऐड करते हैं। Nine, nine plus one ten, ten plus five fifteen, fifteen plus three हमारा कितना हो गया एटीन। सो एटीन का एट और कैरी हमारी लग जाएगी students, carry one, one plus two equal to three, three plus zero three. So thirty eight point three three five is our answer. Now question number two is Rashid spend rupees thirty five point seven five for maths book, rupees thirty two point six zero for science book. Find the total amount spend by Rashid. Rashid ने क्या किया स्टूडेंट्स, थर्टी फाइव पॉइंट सेवन फाइव की उसने मैथ्स की बुक खरीदी और thirty thirty two point six zero की उसने साइंस की बुक खरीदी। तो आपको बताना है स्टूडेंट्स वो क्या करेगा, total amount spend by Rashid, Rashid ने कितने रुपए खर्च किए। तो देखिए स्टूडेंट्स कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। सो कैसे करेंगे students, money spend for maths book equal to rupees thirty five point seven five, money spend for science book equal to rupees thirty two point six zero, total money spend equal to rupees thirty five point seven five plus thirty two point six zero, thirty two point six zero. इन दोनों का क्या करेंगे स्टूडेंट्स, ऐड करेंगे, जो आंसर आएगा हमारा यहाँ लिखेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स आप दोबारा से रफ में इनको लिखेंगे, आप यहीं पे करके देख लीजिए कैसे करेंगे students add. Five plus zero five, seven plus six कितना आ जाएगा हमारा थर्टीन, थ्री डेसिमल के नीचे decimal carry one, five plus one six, six plus two eight, three plus three six. So कितना इक्वल आएगा हमारा thirty five point seven five plus thirty two point six zero equal to sixty eight rupees sixty two sixty eight point three five. So this is our answer. Next question देखते हैं स्टूडेंट्स, ये भी आपको ऐड करने हैं स्टूडेंट्स, ये आप खुद से कर सकते हैं। सो, देखिए स्टूडेंट्स कैसे करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव को। Distance covered in the morning, कितना डिस्टेंस कवर किया स्टूडेंट्स मॉर्निंग में, two kilometre thirty five metre, this equal to, इसको डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे स्टूडेंट्स पहले, और फिर क्या करना है, distance covered in the evening one kilometre seven metre, इसको भी हम डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे। और फिर क्या करना है students, total distance covered, total distance कैसे निकलेगा स्टूडेंट्स, दोनों को हमें ऐड करना है। ओके स्टूडेंट्स, तो देखिए पहले हम कन्वर्ट करते हैं टू किलोमीटर थर्टी फाइव मीटर, इसको डेसिमल में कैसे लिखेंगे हम, two kilometre, one kilometre equal to one thousand metre होता है स्टूडेंट्स, तो two kilometre equal to two, two thousand metre plus thirty five metre.
सो किसके इक्वल हो गया हमारा students? Two thousand thirty five kilometre. Metre metre में है स्टूडेंट्स ये। और इसको अब किलोमीटर में कैसे करेंगे स्टूडेंट्स? क्या करेंगे, इसको डिवाइड कर देंगे वन थाउजेंड से, क्योंकि one kilometre equal to one thousand metre. तो ये हमारा किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, यहाँ पे किलोमीटर में। अब क्या करेंगे, डेसिमल लगाएँगे, कितने प्लेसेस को छोड़ के, one two three, three places को छोड़ के डेसिमल लगाएँगे, यानी स्टूडेंट्स कितना आ जाएगा हमारा आंसर राइट साइड से one two three, so two point zero three five, two point zero three five kilometre. Okay students, तो इसको डेसिमल में कैसे लिखेंगे, two kilometre thirty five metre को कैसे लिखेंगे, two point zero three five kilometre. Okay students, ऐसे ही आप वन किलोमीटर और सेवन मीटर को आप डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो कैसे लिखेंगे इसको, one kilometre equal to one thousand, one thousand plus seven one thousand metre, one thousand seven metre, one thousand seven को डिवाइड करेंगे वन थाउजेंड से, तो आपका कितना आएगा answer students, one point zero zero seven kilo, kilometre. Okay students, अब क्या करना है, टोटल डिस्टेंस कवर्ड कैसे निकालेंगे, दोनों डिस्टेंसेस को ऐड करेंगे, यानी two point zero three five plus one point zero zero seven. Okay students, जब आप इन दोनों को डेसिमल के नीचे डेसिमल लगा के ऐड करेंगे तो आपका आंसर कितना आएगा students, three point zero four two kilometre. Okay students, so this is our answer. Now question number seven is, Ravi purchased 5 kg 400 gram rice, 2 kg 20 gram sugar and 10 kg eight hundred, eight hundred fifty gram flour. Find the total weight of his purchases. Ravi ने क्या किया स्टूडेंट्स, राइस खरीदे 5 के जी 400 ग्राम और शुगर, शुगर कितनी खरीदी स्टूडेंट्स, 2 के जी 20 ग्राम और फ्लोर कितना खरीदा, 10 के जी 850 ग्राम। तो आपको बताना है students total weight of his purchases. तो जो इसने परचेज किया स्टूडेंट्स, इन चीज, इनका हमें टोटल वेट बताना है। तो कैसे करेंगे स्टूडेंट्स, इन तीनों को हमें ऐड करना है, लेकिन उससे पहले हमें क्या करना है स्टूडेंट्स, इनको डेसिमल में कन्वर्ट करना है। जैसे फाइव के जी फोर हंड्रेड ग्राम को हमें किलोग्राम में कैसे लिखेंगे डेसिमल में। सो देखिए स्टूडेंट्स कैसे करेंगे, weight of rice equal to five K G four hundred gram, इसको आप डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करेंगे स्टूडेंट्स, five point four hundred kilogram. हमारे प्रीवियस वीडियो में हम कन्वर्ट करना सीख चुके हैं ये किलोग्राम और ग्राम को हमें डेसिमल में कैसे लिखना। ओके स्टूडेंट्स, तो इसके लिए आप मेरा प्रीवियस वीडियो जाके देख सकते हैं। और हमें क्या दिया स्टूडेंट्स, वेट ऑफ शुगर कितना है, टू के जी ट्वेंटी ग्राम, इसको कैसे लिखेंगे किलोग्राम में, two point zero two zero kilogram. और वेट ऑफ फ्लोर कितना है स्टूडेंट्स, टेन के जी एट हंड्रेड फिफ्टी ग्राम, तो इसको कैसे लिखेंगे डेसिमल में, ten point eight five zero kilogram. So total weight कैसे निकालेंगे स्टूडेंट्स, इन तीनों क्वांटिटीज़ को हम ऐड करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स जब ऐड करेंगे तो कैसे लिखेंगे, ज़ीरो।
Five plus two seven, eight plus four twelve, carry one, five plus one six, six plus two eight और one, so eighteen point two seven zero kilogram. क्या गया हमारा टोटल वेट। सो हमारी एक्सरसाइज कंप्लीट होगी students. That's all for today. If you like my content please like, share and subscribe my channel. Thank you.